मध्य प्रदेश की मौसम समचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है यहाँ पर रोजाना मौसम अपडेट देखने को मिलेगा वीडियो को शुरू करने से पहले आप कमेंड में अपने जिली का नाम जरूर लिखें ताकि आपके जिली का भी मौसम अपडेट हम देख सके वीडियो बहुत ज़्यादा यूसफुल है तो अंको तक इसे जरूर देखे चलिए जानते हैं 27 और 28 अगस्त को मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है कहां पर बारिश की संभाबना है और कहां पर बारिश को लेकर थोड़ा इंतिजार करना पर सकता है लेकिन उससे पहले हम आपको बताते हैं प्रदेश का तापमान यानि की प्रदेश की कौन से हिस्से में जादा तापमान बना हुआ है कहाँ पर तापमान में कमी देखी गई है तो आपको बता दे कि अभी प्रदेश के अधिक्ता जलू में तापमान में बड़त देखी जा रही है क्योंकि बीते कई दिनों से मदर प्रदेश के कुछ कुछ हिस्सों में बारिश नहीं हुई है ऐसे में यहाँ पर गर्मी और उमस का एसास लोगों को हो रहा है लेकिन मौसम विवाक का कहना है कि 27 अगस के बाद एक बार फिर मदर प्रदेश में तेज बारिश के आसार हैं जिसके चलते यहाँ पर तापमान में गिरावट डर्च की जाएगी लेकिन अभी हाल फिलाल की बात करें तो भोपाल इंदौर जैसे शेहरों में तेज धूप निकल आई है जिसके चलते गर्मी और उमस से लोगों का हाल बेहाल है और लोगों को बारिश का इंतजार है कि बारिश हो और मौसम सुहाना बने चलिए अब जानते हैं कि अगले दो दिन कहाँ पर बारिश होगी तो आपको बता दे कि मौसम विवाग ने अगले दो दिन तक प्रदेश भर में मौसम साफ रहने की उमीद जताई है यानि की जोरान प्रदेश में कहीं पर भी तेज बारिश की उमीद नहीं है लेकिन हलकी ब जबलपूर भोपाल होशंगबाद इंदोर उजेन गौालियर और चंबल जिलों में गरत चमक के साथ बहुचारे पड़ सकती हैं तेज बारिश के उमीद नहीं है आपको एक बार फिर बता दे कि मौसम विवाग ने तेज बारिश या मध्यम बारिश को लेकर उमीद नहीं ज सकती हैं तो जिन जिलों के लिए लट जारी किया है उसमें जबलपूर भोपाल होशंगबाद इंदोर उजेन गौालियर चंबल जिले शामिल हैं इसके अलावा कई सागर के संभागों में भी गरत चमक के साथ बारिश हो सकती है बिजली गिड़ सकती है आपको बता दे कि म की संभावना जटाई जा रही है आपको बता दे कि बिलकुल ही छिटपट बारिश होगी तेज बारिश की उमीद फिर से नहीं है और हम आपको बार बार बता रहे हैं कि तेज बारिश की उमीद नहीं है हलकी छिटपट बारिश हो सकती हैं बहुत चारे पर सकती हैं ये करवार की बात करें तो रीवा और शैडोल संभाग के जिलू में कुछ इस्थान पर बारिश बहुचारे पर सकती हैं सागर जबलपुर भोपाल हुशंगबाद गौाली और चंबल संभाग के जिलू में बहुचारे परने के आसार हैं लेकिन तेज बारिश का जो दोर है वो 27 सब्सक्राइस अगस के बाद ही शुरू होगा चले आप जानते हैं कि कहां कहां पर 24 घंटे में बारिश हुई तो आपको बता दे कि पिसले 24 घंटे के दौरान गुरुवार सुभा तक साड़े आठ बजे तक उमरिया के आसपास के लागों में 31.8 मलाज खंड में 4.3 खजराहु में 4 भोपाल के आसपास के लागों में 3.3 सतना में 2 मिली मीटर बारिश हुई टीकमगर में 2 मिली मीटर बारिश हुई नौगा में 1.4 मिली मीटर बारिश हुई और रतला में 1 मिल मीटा बारिश हुई जबलपूर में हलकी बुंदा बांदी देखने को मिली चलिए अब जानते हैं कि मौसम विवा के मताबिक कौन सा सिस्टम मदप्रदेश में अक्टिव है तो आपको बता दे कि अभी मौनसून ट्रफ राज के टीकमगर और सीधी जिले से उकर गुजर रह हुआ है और इन दोनों सिस्टम के एक्टिव होने के वज़े से प्रदेश में नमी आ रही है और अगले तीन से चार दिन बात प्रदेश के जिलों में भारी बारिश की संभाबना है बंगाल के खाड़ी शुकरवार को हबा की उपरी भाग में चकरवात बने जा रहा है और शिस्टम सक्रिय होते ही माचल की हमाले के तरहाई में मौन्सून ट्रफ के वापस आने की संभाबना है जिसके चलते मौन्सून एक बार फिर से सक्रिय होगा वहें आपको बता दे कि कई जिले इस वक्त सूखी की चपेट में है 14 जिलों में सूखी के हालाद बने हुए है प साबसे प्रदेश में अब तक तीन फीज़ी कम बारिश हुई है और आनी वाले दिनों में अब उम्मीद जताई जा रही है। बाते सभी जिलों में मौसम पहले की तरह सामाने रहेगा। हर दिन मौसम सबडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें। साथी वीडियो को लाइक कर हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।